हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल thenextlevel में। दोस्तों, आपके RRB NTPC और ग्रुप डी में बहुत ही भारी वैकेंसी आई हुई है और उसी को देखते लिए हम देखते हुए हम आपके लिए जीके, important GK जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उसका सीरीज़ चला रहे हैं। तो ये उसी का एक अगला पार्ट है। हम इसमें और भी इससे पहले 4 से 5 वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पे आपको GK for group D या फिर GK for NTPC के नाम से प्लेलिस्ट मिलेंगे, उनमें से आप विजिट करें, आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चंस वहां पे देखने को मिलेंगे और निश्चय ही आपको उन क्वेश्चन से फ़ायदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो top 50 GK GS question. शुरू करने से पहले मैं आपको unacademy लर्निंग ऐप के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं। ये जो unacademy ऐप है ये इंडिया का लार्जेस्ट ई लर्निंग ऐप है। मोबाइल पे आप इसे कुछ थोड़ा सा पैसा देके आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से पढ़ाई कर सकते हैं, चाहे कोई सा भी कोर्स हो, यहाँ पे अवेलेबल है आपके लिए। इसके लिए आपको बहुत ही छोटा सा फ़ी देना होता है और अगर आप इसको पे करते समय हमारा कोड यूज करते हैं, जो कि कोड है thenextlevel, ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये है हमारा कोड बिना स्पेस का T H E N E X T L E V E L. इसे जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको 10% का ऑफ भी मिलता है। तो ये कोड आपको, आप अगर हमारे इस कोड को अप्लाई करेंगे तो ही आपको मिलेगा। जो unacademy, जो unacademy है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आपको पहले हज़ार रुपये लग रहे हैं तो हमारा कोड डालने के बाद आपको नाइन हंड्रेड रुपीज़ हो जा रहा है। तो आप इससे नाइन हंड्रेड रुपीज़ पे करके इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से, इवन जो यूपीएससी तक के क्रैक किए हुए एजुकेटर्स हैं उनसे भी आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा कौन सा है? हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थित दर्रा है? आप भी जल्दी जल्दी क्वेश्चन का आंसर करते चलेंगे। 50 क्वेश्चंस हैं तो मैं आपको ज़्यादा समय नहीं दूंगा। ऑप्शन यहाँ पे सिपकिला, जोजिला, नाथुला और जेले पल्ला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिपकिला दर्रा। अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कुल 5 दर्रे पड़ते हैं। कौन कौन से? कुंजम दर्रा, बड़ा लाचा दर्रा, रोहतांग दर्रा और सिंगोला दर्रा, और एक यहाँ पे सिपकिला दर्रा आप देख पा रहे हैं। तो ये कंप्लीट हो गया आपके सामने। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन हम कि निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है। निम्नलिखित में से, यहाँ यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सबसे ऊंचा शिखर पर्वत कौन सा है ये आपको बताना है। कामेत पर्वत, कुनलुन पर्वत, नंगा पर्वत या फिर नंदा देवी पर्वत।
तो इसमें सबसे ऊंचा पर्वत जो है वो है नंगा पर्वत। अगर हम इसके हाइट की बात करें तो 8126 मीटर्स इसकी हाइट है। ये हिमालय का ही हिस्सा है, लेकिन ये भारत में नहीं है, ये पाकिस्तान के गिलगिट में है, पाकिस्तान के गिलगिट में। अगर हम कामेत की बात करें तो ये उत्तराखंड में पड़ता है और ये 7756 मीटर ऊंचा है। अगर हम कुनलुन की बात करें तो 7167 मीटर, मीटर लंबा है, ये चाइना में पड़ता है। और नंदा देवी जो है ये इंडिया में ही पड़ता है, उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में, और इसकी हाइट 7816 मीटर है। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन। उस खाद्य फसल का नाम बताइए जो भारत में सबसे ज़्यादा उपजती है। गेहूं, ज्वार, मक्का और चावल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चावल। भारत जो है चावल उपजाने के मामले में पूरे विश्व में दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे चीन आता है। याद रखेंगे आप, पहले नंबर पे चीन। और अगर हम भारत में बात करें कि भारत में कौन सा प्रदेश है, भारत में कौन सा राज्य है जो सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन करता है, तो वो है वेस्ट बंगाल, वो है वेस्ट बंगाल। पूरे विश्व में जितना भी चावल उप-, उपज होता है उसका 20% हिस्सा भारत उपज करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, बिहार का शौक किसे कहते हैं? बिहार का अभिशाप, बिहार का विषाद, बहुत सारे इसके नाम हैं। ऑप्शन है दामोदर, कोसी, सोन और गंडक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार का शौक हम किसे कहते हैं? कोसी नदी को कहते हैं। बिहार का शोक हम कोसी नदी को कहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि बिहार जो ये कोसी नदी जो है ये सबसे ज़्यादा अपना जो मोड़ है वो बदलने में के लिए, सबसे ज़्यादा रास्ता परिवर्तन करने के लिए भी जानी जाती है। और दामोदर को तो हम कहते हैं बंगाल का शोक, ये भी आपको पता होना चाहिए। बंगाल का शोक हम दामोदर नदी को कहते हैं। कोसी नदी का जो उद्गम स्थल है ये नेपाल के हिमालय से होती है। अगला क्वेश्चन है कि हीरे की खानें कहाँ पाई जाती हैं? मध्य प्रदेश के पन्ना में, कर्नाटक के मैसूर में, आंध्र प्रदेश के वाल्टेयर में या राजस्थान के अजमेर में। तो भारत में अगर हम सबसे ज़्यादा सो हीरे की बात करें तो सबसे ज़्यादा हीरा मध्य प्रदेश के पन्ना बेल्ट में मिलता है। इसका पूरा नाम है मध्य प्रदेश पन्ना। पन्ना का जगह जगह का नाम है और जो जिस एरिया से निकलता है उसे पन्ना बेल्ट के नाम से जाना जाता है। आगे देखते अगला क्वेश्चन कि निम्न में से किसे वैश्विक विरासत का वन माना जाता है? वैश्विक विरासत का वन। ऑप्शन है उड़ीसा में नंदनकानन, असम में काजीरंगा, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन या पश्चिम बंगाल में भारतीय वनस्पति उद्यान शिवपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल में सुंदरवन। पश्चिम बंगाल में सुंदरवन ये काफ़ी प्राचीन है और काफ़ी अच्छा, बहुत सारी विरासतें इसमें समाहित हैं ऐसा माना जाता है। आगे देखेंगे कि निम्न में से कौन सी रबी फसल नहीं है? रबी फसल नहीं है गेहूं, जौ, रैपसीड और जूट। क्या हो जाएगा सही आंसर इसका? जूट। यहाँ पे तीनों जो है गेहूं, जौ और रैपसीड, ये सभी के सभी क्या है? ये सभी हैं रबी फसलें, लेकिन जूट जो है ये नकदी फसल है, नकदी फसलें आपको पता होना चाहिए ये। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन।
कि निम्नलिखित में से वह मसाला पदार्थ कौन सा है जो जड़ों से प्राप्त होता है? जड़ों से प्राप्त होने वाला मसाला पदार्थ कौन सा है? लौंग, दालचीनी, हल्दी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बहुत ही आसान है ये, ये मसाला पदार्थ है हल्दी। अगर हम लौंग की बात करें तो ये फूल होता है, ये एक प्रकार का फूल है, कली है, और दालचीनी जो है ये एक छाल होता है, छाल। तो ये इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनते हैं। हल्दी जड़ होता है। अगला क्वेश्चन है कि अबरफ का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में, भारत में, संयुक्त राज्य अमेरिका में या ऑस्ट्रेलिया में? तो इसका बहुत ही आसान प्रश्न है, ये भारत में सबसे ज़्यादा उपजता है। पूरे विश्व में जितना भी अबरख यूज किया जाता है 80% भारत में उपजता है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम इसमें टॉप थ्री कंट्रीज़ की बात करें तो इसके लिए आप ट्रिक लगा सकते हैं IBSA, IBSA, India, Brazil, South Africa, India, Brazil, South Africa, ये तीन राज्य हैं, तीन देश हैं जो टॉप थ्री में आते हैं। और आ, अगर भारत की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होता है, दूसरे नंबर पे राजस्थान आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है? कैगा, तारापुर, नरोरा, कोटा। कैगा परमाणु संयंत्र, तारापुर परमाणु संयंत्र, नरोरा परमाणु संयंत्र या कोटा परमाणु संयंत्र। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा तारापुर परमाणु संयंत्र। ये 1969 में बना था और ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। अगर हम कैगा की बात करें, कैगा परमाणु संयंत्र की, तो ये 1989 में बना था, 2000 से इसमें काम चालू हुआ, ये कर्नाटक में है। और नरोरा जो है ये उत्तर प्रदेश में है और 1991 से यहाँ पे काम चल रहा है। चलो देखते हैं आगे अगला प्रश्न, हिंदुस्तान मशीन टूल्स उद्योग निम्नलिखित में से किस शहर में है? जिसे हम एच एम टी, आपने एच एम टी के वॉचेज आप जो जरूर सुने होंगे, तो H M T full form इसका हिंदुस्तान मशीन टूल्स होता है। ये किस शहर में है? मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद या फिर बेंगलुरु? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई, सॉरी, इसका सही आंसर बेंगलुरु हो जाएगा। गलती से मैंने आपको मुंबई बता दिया। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलोर में स्थित है। कहाँ पर है? बेंगलोर में। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1953 में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? 1953 में। और इसके अभी जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो हैं के A V Kamath, A V Kamath. आप इसे के बी कामत से कंफ्यूज नहीं करेंगे, मैं यहाँ पे अच्छे से लिख दे रहा हूँ। इसके अध्यक्ष हैं A V Kamath, A V Kamath. एक व्यक्ति के हैं, हमारे देश के ही हैं, K V Kamath, K V Kamath. K V Kamath जो है ये न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि जो ब्रिक्स बैंक है उसका अभी ये अध्यक्ष हैं। और ए वी कामत जो हैं, ए बी ए वी, ये हैं हिंदुस्तान मशीन टूल्स के अध्यक्ष।
आगे देखेंगे कि अंटार्कटिका में अनुसंधान करने के लिए भारत सरकार द्वारा स्थापित अनुसंधान केंद्र का क्या नाम है? तो इसका क्या नाम है? दक्षिणी गंगोत्री, उत्तरी गंगोत्री, यमुनोत्री या फिर इनमें से कोई नहीं। दिए गए विकल्पों में से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा दक्षिणी गंगोत्री। दक्षिणी गंगोत्री 1984 में ये स्थापित किया गया था। इंदिरा गांधी के द्वारा शुरू किया गया एक प्रोजेक्ट था। वर्तमान में ये खत्म हो चुका है। आगे देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा कर केवल राज्य सरकार के द्वारा ही लगाया जाता है? मनोरंजन कर, संपत्ति कर, आय कर या फिर निगम कर। सही आंसर हो जाएगा मनोरंजन कर। देखिए कर जो है वो दो प्रकार से लगते हैं आपके ऊपर। एक कर जो केंद्र सरकार लगाती है और एक कर होता है जो राज्य सरकार लगाती है। तो अगर राज्य सरकार के द्वारा लगाए जाने वाले करों की बात करें तो भू राजस्व कर, बिक्री कर, मनोरंजन कर, स्टाम्प ड्यूटी, उसके अलावा आपको road tax, motor vehicle tax, तो ये सभी कहाँ कौन वसूलती है? राज्य सरकार। वहीं अगर केंद्र सरकार की बात करें तो तीन तो आपके सामने ही है, संपत्ति कर, आय कर और निगम कर। इसके अलावा वेल्थ टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स और सीमा सीमा शुल्क, ये सभी एक्साइज ड्यूटी, ये सभी कौन तहसीलती है? वो तहसीलती है राज्य सरकार। चलो देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत नियंत्रक महालेखा परीक्षक यानी कि कैग के पद का सुझाव दिया गया था? किस अधिनियम के तहत? 1909 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम या 1947 का अधिनियम। ये अंग्रेजों के समय से ही स्थापित थे। भारत शासन अधिनियम के तहत ये 1909, 1919, 1935 और 1947। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा 1919 का भारत शासन अधिनियम। 1919 का भारत शासन अधिनियम। इसको हम लोग 1919 का जो भारत शासन अधिनियम है इसको हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के नाम से भी जानते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड में जो मॉन्टेग्यू थे ये अलग व्यक्ति थे और चेम्सफोर्ड अलग व्यक्ति थे। मॉन्टेग्यू उस समय भारत के सचिव थे और चेम्सफोर्ड जो हैं वो भारत के वायसराय थे। याद रखेंगे आप, आपको फायदा ही होगा इससे। चलिए देखते हैं आगे अगला प्रश्न कि भारत के संविधान को किस रूप में, भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? परिसंघ कल्प, एकात्मक संघों का, राज्यों का संघ या परिसंघ। तो यह भी बहुत ही आसान सा प्रश्न है। राज्यों का संघ भारत को कहा गया है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन कि भा, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? महात्मा गांधी, बी आर अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू या फिर B N R Rao. B N Rao. तो किसे हम कहते हैं? आपको सभी पता है कि संविधान के जनक, संविधान के पितामह भीमराव अंबेडकर को ही माना जाता है। ड्राफ्टिंग कमेटी के ये अध्यक्ष थे, इन्होंने ही लिखा था। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अध्याय में जनता को मूल अधिकार दिए गए हैं? जनता को गारंटी या फिर मूल अधिकार किस भाग में दिया गया है? भाग दो, भाग एक, भाग चार या फिर भाग तीन। तो ये दिया गया है भाग तीन में। और ये जो मूल अधिकार हैं ये अनुच्छेद बारह से पैंतीस के बीच में वर्णित है।
और मूल अधिकार हमने लिए हुए हैं यूएसए के संविधान से। आगे क्वेश्चन है कि संविधान में मौलिक अधिक कर्तव्य शामिल किए गए, कितने मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं? ऑप्शन है नौ, दस, ग्यारह या फिर बारह। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह। क्या हो जाएगा सही आंसर? ग्यारह। आपको पता होना चाहिए कि शुरुआत से जो मौलिक कर्तव्य हैं ये हमारे संविधान में नहीं थे। Forty second amendment, forty second amendment nineteen seventy six को ये हुआ था। 1976 को ये जोड़ा गया था। और पूछ लिया जाता है कि किसकी सिफारिश पे, तो सरदार स्वर्ण सिंह की सिफारिश पे ये जोड़ा गया था। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि उस समय सिर्फ 10 मौलिक कर्तव्य ही हमारे संविधान में जोड़े गए थे। बाद में 2002 में एक संविधान संशोधन हुआ, उसके तहत इसकी संख्या 11 कर दी गई थी। 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था और उसके तहत इसको 11 इसकी संख्या कर दी गई। आगे देखते हैं कि उपराष्ट्रपति क्या होता है। लोकसभा का सदस्य, राज्यसभा का सदस्य, किसी भी सदस्य, किसी भी सदन का सदस्य या किसी भी सदन का सदस्य नहीं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। उपराष्ट्रपति जो है ना लोकसभा ना राज्यसभा के सदस्य होते हैं, ये राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, लेकिन ये सदस्य नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पहले वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? 1950, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन या फिर उन्नीस सौ चौवन में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1951 में। 1951 में हुआ था, ये 22 नवंबर को हुआ था। आपको ये भी याद रखना है, 22 नवंबर 1951। और पहले जो वित्त आयोग गठित हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी। केसी नियोगी, क्षितिज चंद्र नियोगी उनका पूरा नाम था। और अभी वर्तमान में हमारे अभी आज के डेट में कौन सा वित्त आयोग चल रहा है? ये चौदहवां वित्त आयोग चल रहा है। और इसके अभी अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं why we Reddy. और 1 अप्रैल 2015 से बीसवां वित्त आयोग चालू हो जाएगा, जिसके अध्यक्ष होंगे एन के सिंह। चलिए देखते हैं आगे अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन सा था जिसने भारत के राष्ट्रपति रूप में निर्विरोध चुना गया था? कौन से व्यक्ति थे जो राष्ट्रपति के पद पर निर्विरोध चुने गए थे? यानी कि जो दोनों पक्ष होते हैं, एक सत्ता पक्ष और एक विरोधी पक्ष, दोनों ने ही इन्हें चुना था बिना किसी विरोध के, इनके ऑपोजिट में कोई खड़ा नहीं हुआ था। तो ये व्यक्ति थे नीलम संजीव रेड्डी, नीलम संजीव रेड्डी। और ये जो थे भारत के छठे प्रेसिडेंट थे, सिक्स्थ प्रेसिडेंट। 1977 से 1982 तक इनकी राज्य सरकार रही थी। और ये जो थे पहले गैर कांग्रेसी प्रेसिडेंट थे भारत के। ये आपको याद रखना है कि पहले गैर कांग्रेसी प्रेसिडेंट जो थे वो नीलम संजीवा रेड्डी ही थे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट एज क्या है? 70, 75, 80 या कोई सीमा नहीं है। तो इसकी कोई सीमा नहीं है, चाहे कितने भी साल तक हो, अगर वो सेलेक्ट होते हैं, अगर वो 100 ईयर के एज पे भी उन्हें राष्ट्रपति बनाया जाता है तो वो रहेंगे। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? अशोक ने, कनिष्क ने, हर्ष ने या बिंदुसार ने? बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है ये, क्योंकि हम सबने चार ही सुन रखा है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कुल छह बौद्ध परिषद हो चुके हैं। कुल छह जो है बौद्ध परिषद हुए हैं। ये पांचवा है वो हर्ष ने करवाया था। आप इसे हर्षवर्धन या फिर कोई दूसरा हर्ष ना समझिए, सिर्फ आप इस हर्ष के नाम से याद रखेंगे। ये 1871 में हुआ था, बर्मा, बर्मा जिसे आज हम म्यांमार कहते हैं, वहां पर हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि महान, सिकंदर महान का शिक्षक कौन था, गुरु कौन था? सिकंदर जिसे अलेक्जेंडर के नाम से जाना जाता है, भारत में इसे सिकंदर कहा जाता है। और तो इसके गुरु कौन थे? डेरियस, साइरस, अरस्तु या फिर सुकरात। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा अरस्तु। यहाँ पे आपको दो चीजें याद रखनी है। अरस्तु के गुरु कौन थे यह भी पूछा जाता है। तो अरस्तु के गुरु थे प्लूटो, प्लूटो, प्लेटो भी इन्हें कहा जाता है। और प्लेटो के गुरु थे सुकरात। याद रखेंगे आप सुकरात। सुकरात के बारे में आपने स्कूल डेज में जरूर पढ़ा होगा। उस समय के सबसे ज्ञानी व्यक्ति थे और वहाँ उस समय के फिलिस्तीन के राजा जो हुआ करते थे उन्होंने इन्हें मरवा दिया था और इन्हें जहर का प्याला पीने के लिए बोल दिया था, वो अलग कहानी है। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था। देखिए क्वेश्चन आपको पूरा समझना है। किस शासक ने पूरा किया था? जिसने बनवाना शुरू किया था उसने पूरा इसे नहीं किया था। बनवाना शुरू किया था किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन वो पूरा नहीं करवा पाया था। पूरा करवाया था फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने। इसकी मैं आपको कहानी समझा देता हूं। पहले <clears throat> जो कुतुबुद्दीन ऐबक था ग्यारह सौ तिरानवे में इसने भार, भारत के एक हिंदू धर्म के वेदशाला को तोड़ के वहां पे इस्लाम धर्म के प्रचार के लिए कुतुब मीनार बनवाना शुरू किया था, लेकिन उसने इसका आधार ही बनवाया था और उसके बाद उसने इसे छोड़ दिया। बाद में इल्तुतमिश आया, ये इल्तुतमिश जो था ये आके इसके तीन मंजिल तक इसको कंप्लीट करवाया और फिर बाद में इसने भी उसे छोड़ दिया। और at the end Firoz Shah Tughlaq 1368 में आए और इन्होंने इसे पांच मंजिल तक कंप्लीट करवाया। ये आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन कि सूफी आदेशों को किस नाम से जाना जाता है। अगर सूफी आदेश जो देते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? चिश्ती, औलिया, सिलसिला या फिर शुक्रवर्दी। तो सही आंसर हो जाएगा सिलसिला। सूफी आदेश को अगर हम सही तरीके से पढ़ें तो सूफी सिलसिला कहा जाता है। सूफी सिलसिला का अर्थ सूफी आदेश होता है। चलो देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? चंद्रगिरी, हलेबिदु, हम्पी या फिर कोंडविडु। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? हम्पी। यहां पे आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूंगा कि हम्पी का एक रथ है जो हमारा जो नए नोट आ रहे हैं महात्मा गांधी न्यूज सीरीज के नोट, उसके एक नोट के पीछे हम्पी का रथ बना हुआ है, हम्पी का रथ चित्र बना हुआ है। तो वो कौन सा नोट है आप मुझे कमेंट में बताएंगे। हम्पी का रथ किस नोट के पीछे एक चित्र है? ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। ये विजयनगर साम्राज्य हुआ करता था जिसके संस्थापक हरिहर और बुक्का नामक दो भाई थे और विजयनगर साम्राज्य के सबसे प्रसिद्ध राजा, सबसे जो फेमस राजा हुए थे कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय। और उनके सम, उनके ही शासनकाल में उस समय के सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति तेनाली रामा हुए थे। कृष्णदेव राय बाबर के समकालीन थे, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली में पुराना किला का निर्माण किस शासक के शासनकाल में हुआ था? पुराना किला का निर्माण किस शासन के शासनकाल में हुआ था? युधिष्ठिर, शेर शाह सूरी, हुमायूं या फिर अकबर। तो ये हुआ था शेर शाह सूरी के शासनकाल में और ये 1538 में इसकी स्थापना हुई थी, याद रखना है आपको। आगे देखेंगे कि शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भेजा गया था? अबुल फजल, अफजल खान, मलिक कफूर या फिर शाइस्ता खान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा शाइस्ता खान। कभी आप गूगल करना शिवाजी और शाइस्ता खान, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको मिलेगी। आपको बिल्कुल ही शिवाजी की क्या स्ट्रेटेजी थी ये आपको समझ में आ जाएगा, कैसे इसने मात्र 10 से पंद्रह हजार लोगों को लेके शाइस्ता खान जो इनको पकड़ने के लिए आए थे, इनके पास थ्री लैक्स से प्लस सेना था, लेकिन उनको इन्होंने अपनी चतुराई से किस तरह से हराया ये आपको ये जरूर देखना चाहिए। आप एक बार गूगल करें, आपको शिवाजी मराठा की शक्ति के बारे में जरूर पता चलेगा। अगर हम शाइस्ता खान की बात करें तो शाइस्ता खान रिलेशन में औरंगजेब का मामा लगता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? कोई समुद्री सीमा नहीं है। गुजरात, गोवा, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र। तो सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात ये सभी क्या है? कोस्टल स्टेट्स हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत का जीव मंडल रिजर्व नंदा देवी किस राज्य में है? इसे यूनेस्को की तरफ से जो UNESCO seat, UNESCO heritage sites होते हैं उसमें भी इन्हें शामिल किया जा चुका है। तो ये किस राज्य में है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये सिक्किम में है। भारत का जो जीव मंडल यानी कि नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये उत्तराखंड में है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व की स्थापना कहाँ हुई थी? बायोस्फीयर रिजर्व, जैव मंडल रिजर्व जो होता है बायोस्फीयर रिजर्व हम इसे कहते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व। ऑप्शन है नीलगिरी, नंदा देवी, हजारीबाग या फिर कान्हा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नीलगिरी। नीलगिरी इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1986 में और ये तीन राज्यों में फैला हुआ है, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु। केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु। चलो देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन। सरसों के बीज का सबसे अधिक उत्पादित उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? सरसों के बीज का सबसे ज्यादा उत्पादन कौन करता है? सबसे ज्यादा उत्पादन राजस्थान करता है। राजस्थान फर्स्ट नंबर पे आता है। सेकंड नंबर पे यूपी आता है।
और थर्ड नंबर पे कौन आता है? तो थर्ड नंबर पे हरियाणा आता है, हरियाणा, याद रखेंगे आप। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन कि नीली क्रांति किससे संबंधित है? नीली क्रांति, ब्लू रेवोल्यूशन, तो मछली उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, तेल उत्पादन से या खाद्यान्न उत्पादन से? तो बहुत ही आसान है, मछली उत्पादन से ये है। और एक चीज जो आपको नहीं पता होगी कि नीली क्रांति के जनक कौन थे। जैसे आपको पता होगा कि श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन थे, और अगर हम हरी क्रांति की बात करें तो एम एस स्वामीनाथन थे भारत में और विश्व में थे। विश्व में कौन थे? नॉर्मन बॉर्लॉग। तो नीली क्रांति के जनक कौन थे? तो ये इसके जनक थे अरुण कृष्णन, अरुण कृष्णन। अगर आप कमेंट करके कहें तो जितने भी क्रांतियां हुई हैं उनके अगर जनक की बात करें तो अगर आपको ऐसा चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। सभी जितने भी क्रांति हुई है, नीली, पीली, हरी, ब्लू जो भी है, उन सब के जनक पे मैं आपको वीडियो और टेस्ट उसके प्रैक्टिस सेट मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा। अगर आपको ज़रूरी है तो आप कमेंट करके बताएं। अगला क्वेश्चन है कि ऊपरी ब्रह्मपुत्र घाटी में पाया जाने वाला मुख्य खनिज क्या है? कोयला, लौह अयस्क, पेट्रोलियम या फिर मैग्नीज। तो क्या सही आंसर हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम। पेट्रोलियम। असम घाटी, ब्रह्मपुत्र जो है असम इसी के तहत आता है, जहाँ पे आपको असम का डिब्रूगढ़ है, जहाँ पे भारत में सबसे पहले तेल खोजा गया था। आगे है कि विश्व का उच्चतम गुरुत्वीय बांध कौन सा है? निम्नलिखित में सबसे उच्चतम गुरुत्व बांध कौन सा है? व्यास, नागल, भाखड़ा या फिर हीराकुंड डैम। सही आंसर क्या हो जाएगा? नांगल बांध। सतलज नदी पे ये बना हुआ है, हिमाचल प्रदेश में ये पड़ता है। सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। याद रखना है आपको, सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है ये। अगला क्वेश्चन है, तालचेर किसके लिए महत्वपूर्ण है? तालचेर किसके लिए महत्वपूर्ण है? केबल उद्योग के लिए, जल विद्युत उत्पादन के लिए, एटॉमिक रिएक्टर के लिए या भारी जल संयंत्र के लिए? तो ये है भारी जल संयंत्र के लिए। तलचर के बारे में अगर बात करें तो ये उड़ीसा राज्य में पड़ता है, ये भी आपको याद रखना हो। सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए कि तलचर भारी जल संयंत्र कहाँ पर है, तो उड़ीसा राज्य में है और इसकी स्थापना 1978 को की गई थी। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या फिर हैदराबाद? तो ये जो है मुंबई में है, मुंबई में है, ये ध्यान देना। और अभी इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? के एन व्यास। के एन व्यास जो है इसके वर्तमान में अभी अध्यक्ष हैं। और अगर इसकी थोड़ी सी मैं हिस्ट्री आपको बता दूं तो 1957 में इसकी स्थापना हुई थी परमाणु ऊर्जा संस्थान के नाम से। परमाणु ऊर्जा संस्थान के नाम से किसने करी थी? तो होमी जहांगीर भाभा के नेतृत्व में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन 1966 में होमी जहांगीर जहांगीर भाभा की मृत्यु हो गई, तो उनके याद में 1967 में इस संस्थान का नाम बदल के भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसे हम अंग्रेजी में Bhabha atomic research centre BARC भी कहते हैं। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि निगम कर द्वारा लगाया, निगम कर संघ द्वारा लगाया जाता है, उसका विनियोजन कौन करता है? यानी कि केंद्र सरकार निगम कर लगाती है, लेकिन उसका यूज कौन करता है? राज्यों द्वारा, संघ द्वारा, संघ तथा राज्य दोनों द्वारा, या इनमें से कोई नहीं? तो सही आंसर हो जाएगा संघ तथा राज्य दोनों के द्वारा। और इसमें जो बंटवारा कैसे होता है ये वित्त आयोग तय करती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। वित्त आयोग का यही काम होता है कि केंद्र और राज्य के बीच में जो पैसे होते हैं उनका बंटवारा यही करती है। चलिए देखते हैं आगे अगला प्रश्न, भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? B R Ambedkar, Rajendra Prasad, B N R, B N R, B N R यानी कि बी एन राव, या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको दे दूं, बहुत सारे ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन बनता है कि संविधान सभा का की स्थापना कब हुई थी? तो 6 दिसंबर, याद रखें आप, 6 दिसंबर 1946, 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। फिर ये खत्म कब हुआ? तो ये खत्म हुआ था 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को इसको समाप्त कर दिया गया। और इस दौरान में क्या क्या हुआ? तो 9 दिसंबर 1946 को इसकी पहली बैठक हुई थी, जहां पे सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। और उसके बाद उसके दो दिन बाद में वोटिंग की गई और अस्थायी अध्यक्ष चुना गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। ये आपको तो वही यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे इनके अध्यक्ष बने थे। और ये जो चली थी दो साल ग्यारह महीने अठारह दिनों तक ये संविधान सभा चली थी। जो संविधान लिखने का कार्य था इन्हीं के जिम्मे में था। और 26 जनवरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये बन के तैयार हुई थी। तो आपको याद रखना है। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है। यानी कि अगर आपका मूलभूत अधिकार, मूल अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप किस अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं? बत्तीस, अट्ठाईस, उनतीस या फिर इकतीस। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? सही आंसर हो जाएगा धारा 32, अनुच्छेद 32। आगे क्वेश्चन देखते हैं कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? आपको पता होगा कि पहले संपत्ति के अधिकार मौलिक अधिकार थे, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था 1978 में, उसके तहत इसे हटा के कानूनी अधिकार बना दिया गया था। तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन कि संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है कौन सा, ये अनुच्छेद आपको बताना है।
तो ये इक्यावन क हो जाएगा, इक्यावन क, क्योंकि शुरू से मौलिक कर्तव्य हमारे अनुच्छेद में नहीं थे तो बाद में नहीं जोड़ा गया था, तो ये अनुच्छेद इक्यावन के क में इन्हें डाल दिया गया था। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक अधिकार है? कौन सा एक राजनीतिक अधिकार है? तो राजनीतिक अधिकार क्या है आपका? कि आपको चुनाव लड़ने का अधिकार दिया जाता है, आप चुनाव लड़ सकते हैं, कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। बस वो जो एज की क्वालिटी है और उसके लिए जो उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आप उसको कंफर्म करते हैं तो आप किसी भी पद के लिए चुनाव लड़ सकते हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन कि किसने दो पूर्ण अवधियों तक भारत के राष्ट्रपति का पद संभाला है? ऑप्शन यहाँ पे है कि S Radhakrishnan, V V Giri, B D Jatti या फिर एम हिदायतुल्ला। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? S Radhakrishnan. S Radhakrishnan. अभी तक भारत के दो ऐसे व्यक्ति रह चुके हैं जो दो कार्यकाल के लिए, दो पूर्ण कार्यकाल कार्यकाल के लिए उपराष्ट्रपति बने हैं। एक तो मैंने आपको बता दिया, दूसरे भी वर्तमान में ही बने हैं। तो वर्तमान में बने यानी कि वो रिटायर हुए हैं। तो कौन थे वो, ये आप मुझे कमेंट करके बताएं। ये आपका करंट अफेयर टेस्ट भी हो जाएगा इससे। चलिए देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों के बाद की जाती है? तो कितने वर्षों के बाद? पांच वर्षों के बाद। मैंने आपको बताया कि 280 जो हमारा एक्ट है, धारा है, 280 के तहत ही वित्त आयोग की स्थापना की जाती है। और इससे पहले मैंने आपको वित्त आयोग के बारे में भी बताया हुआ है। आगे क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से पदासीन उपराष्ट्र उपराष्ट्रपतियों में से किसने राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव लड़ा और हार गए? तो कौन थे? ये दो व्यक्ति थे, बीवी गिरी और भैरव सिंह शेखावत, यानी कि बी और सी दोनों ही ऐसे व्यक्ति हैं जो उपराष्ट्रपति थे और पदासीन उपराष्ट्रपति थे और इन्होंने राष्ट्रपति के लिए चुनाव लड़ा और हार गए। आगे देखते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? तमिल, खरोष्टी, अज्ञात या फिर ब्राह्मी। तो सही आंसर हो जाएगा अज्ञात। अब अज्ञात कोई लिपि नहीं है, ये अज्ञात इसीलिए क्योंकि अभी तक उस लिपि की खोज ही नहीं हो पाई है, वो क्या लिखा हुआ है अभी तक पढ़ा नहीं जा चुका, इसीलिए उसको अज्ञात लिपि कहा गया है। आगे क्वेश्चन देखें कि बुद्ध का अर्थ क्या है, बुद्ध का क्या अर्थ है? तो क्या है? ज्ञान प्राप्ति, धर्म प्रचारक, प्रतिभाशाली या फिर शक्तिशाली। तो क्या सही आंसर क्या हो जाएगा? ज्ञान प्राप्ति। जब बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसी के बाद वो क्या कहलाए थे? वो कहलाए थे बुद्ध। उनसे पहले उनका नाम गौतम या फिर सिद्धार्थ था, ये आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि हमारा आखिरी क्वेश्चन है। क्या है? प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा क्या थी? प्राचीन काल में स्रोत सामग्री जो है उसके लिए क्या भाषा का प्रयोग किया गया था? संस्कृत, पाली, ब्राह्मी या फिर खरोष्टी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? संस्कृत। संस्कृत सबसे प्राचीन भाषा है ऐसा माना जाता है। जो हमारा सबसे प्राचीन काव्य है रामायण, वो भी हमें किसमें मिलता है? संस्कृत भाषा में ही मिलता है। तो संस्कृत सबसे प्राचीन भाषा और इसी भाषा में हम लिखा करते थे।
ये आपको पता होना चाहिए। तो ये हो गए हमारे टोटल 50 क्वेश्चन, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे। आपको कैसा ये वीडियो लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो नीचे का एक थम्स अप का बटन है, उसे दबाकर आप वीडियो को लाइक कर दें। चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं और आप एनटीपीसी का फॉर्म फिलअप कर चुके हैं या फिर रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म फिलअप कर चुके हैं तो हमारे चैनल से जुड़ जाएं। आपको हर एक टॉपिक के लिए यहाँ पे math, reasoning, GS, current affair सबके लिए आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। अभी मैथ के वीडियोस अपलोड करने शुरू नहीं हुए हैं, अभी जीके पे हम फोकस कर रहे हैं। मैथ के वीडियोस भी आपको जल्द ही मिलने शुरू हो जाएंगे, मैथ और रीजनिंग के। तो जल्दी से हमारे चैनल से जुड़ जाएं, एक भी वीडियो आप मिस ना करें, क्योंकि हर एक वीडियो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम के पूछे हुए और एएलपी वगैरह के एग्जाम को देखते हुए बनाया गया है। आई होप आपको ये पसंद आएगा। उसके बाद इस बेल वाली घंटी को भी दबा दें और इस वीडियो को अपने सभी साथियों में शेयर कर दें और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। तो इस वीडियो में इतना ही, लेता हूं आपसे विदा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।